खुद को भाई समझने वाले CM कब दिखाएंगे दम, एकनाथ शिंदे पर बरसे संजय राउत। शिवसेना सांसद संजय राउत ने कर्नाटक महाराष्ट्र सीमा विवाद के मुद्दे पर जमकर राज्य की शिंदे फडणवीस सरकार पर निशाना साधा है। राउत ने कहा कि यह नामर्दों की सरकार है, जो हर बात के लिए दिल्ली के चरणों में नतमस्तक हो जाती है। ऐसी सरकार जो अपनी मिट्टी की, अपने लोगों की और अपनी अस्मिता की रक्षा नहीं कर सकती, उसे सत्ता के सिंहासन पर एक पल भी बैठने का अधिकार नहीं है। उन्होंने कहा कि 50 सालों में ऐसी लाचार और डरपोक सरकार नहीं देखी। संजय राउत ने कहा कि राज्य के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मिलने की बात कह रहे हैं। क्या उन्हें नहीं पता कि महाराष्ट्र में क्या चल रहा है? हमें यह बात नहीं भूलनी चाहिए कि केंद्र और कर्नाटक में बीजेपी की सरकार है। महाराष्ट्र में भी उन्हीं की सरकार है। बावजूद इसके बीते 24 घंटों से सीमा भाग में मराठी भाषी लोगों पर हमले हो रहे हैं। इस बात का विरोध करने वाले महाराष्ट्र एकीकरण समिति के कार्यकर्ताओं को घर में घुसकर गिरफ्तार किया जा रहा है। आखिर महाराष्ट्र में सरकार है या नहीं? राउत ने कहा कि महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे खुद को भाई समझते हैं। अगर वह भाई हैं तो फिर किस मौके का इंतजार कर रहे हैं? सीमा विवाद के इतने बड़े मौके पर वह भाईगिरी क्यों नहीं दिखाते?